श्रीलंका में लंबे समय से आर्थिक संकट गहराया हुआ है। खाने पीने की चीजों के दाम आसमान छू रहे हैं, जिसके चलते वहां के राष्ट्रपति गोटबाया राजपक्षे ने आपातकाल की घोषणा कर दी है। आइए आपको बताते हैं श्रीलंका के मौजूदा हालात से लेकर इसके इतिहास के बारे में। श्रीलंका में प्राचीन समय में यहाँ सिंगल शाही वंश का शासन रहा और मध्य इतिहास की जानकारी के मुताबिक सोलहवीं शताब्दी में यूरोपीय शक्तियों ने श्रीलंका में कदम रखा और श्रीलंका व्यापार का केंद्र बनता गया। चाय, रबड़, चीनी, कॉफी, दालचीनी सहित अन्य मसालों का निर्यातक देश बन गया। श्रीलंका पर सबसे पहले पुर्तगालियों ने, फिर डच ने अधिकार कर शासन किया। इसके बाद सन 1800 में अंग्रेजों ने इस पर अधिकार जमाना शुरू कर दिया और 1818 में पूरी श्रीलंका पर अधिकार कर लिया। इसके बाद द्वितीय विश्व युद्ध के बाद 4 फरवरी 1948 को श्रीलंका यूनाइटेड किंगडम से स्वतंत्र हो गया और इस देश की सत्ता सिंघालियों के पास चली गई। श्रीलंका को लेकर भारतीय मान्यताएं हैं। हिंदू मान्यताओं के अनुसार श्रीलंका को शिव ने बसाया था माता पार्वती के लिए, पर विश्वा ऋषि ने इसे अपने वरदान में मांग लिया था, जिससे क्रोधित होकर पार्वती ने ऋषि को श्राप दे दिया कि भोलेनाथ का ही अंश इस लंका को अब नष्ट करेगा। इसके बाद भगवान हनुमान ने इस लंका को जलाकर नष्ट कर दिया था और साथ ही राम ने रावण कुंभकर्ण का वध करके ऋषि के वंश का अंत कर दिया। बता दें, यहाँ रामायण रिसर्च स्थित है, जिसमें रामायण के समय के 50 स्थल ढूंढ लिए हैं, जिसमें रामायण का उल्लेख है। ये था श्रीलंका का इतिहास। अब बताते हैं आपको इसके वर्तमान हालात के बारे में। वर्तमान में यहाँ 2.2 करोड़ की आबादी है और देश की 70 फीसदी जनसंख्या बौद्ध है। हालांकि अभी ये देश आर्थिक संकट से जूझ रहा है, जिसके चलते यहाँ के राष्ट्रपति गोटबाया राजपक्षे ने आपातकाल की घोषणा कर दी है। जनता के प्रदर्शन को कुचलने के लिए श्रीलंका सरकार ने ये कदम उठाया है। बता दें, श्रीलंका में आगजनी, हिंसा, प्रदर्शन, सरकारी संपत्तियों में तोड़फोड़ चल रही है। कई घंटों तक बिजली गोल कर दी जाती है। खाने पीने की चीज़ों की किल्लत से लोग जूझ रहे हैं। आपातकाल की बात सुनकर लोग और भड़क गए हैं, जिस वजह से राष्ट्रपति को यहाँ 1 अप्रैल से आपातकाल की घोषणा करनी पड़ी। दरअसल कोविड 19 महामारी ने श्रीलंका की अर्थव्यवस्था को भारी झटका दिया है। सरकार का आकलन है कि पिछले दो सालों में कोरोना की वजह से 14 बिलियन डॉलर का नुकसान हो चुका है। आर्थिक विशेषज्ञों के मुताबिक यह श्रीलंका के इतिहास में सबसे खराब आर्थिक संकट है।